गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपन balancing of redox reaction by half reaction methods का नेक्स्ट एग्जांपल अपना आज ले रहे हैं, जो आपको लास्ट वीडियो में मैंने एक एग्जांपल से आपको सोल्व कराया था इसको, ठीक है। तो आज अब आपने आपको एक क्वेश्चन दिया था मैंने, आपने तो किसी ने रिप्लाई दिया नहीं, ठीक है। तो कुछ कोशिश करा करो बेटा कि आप कुछ रिप्लाई दे मेरे को, ठीक है। जब भी आपको कोई क्वेश्चन दिया है तो किसी का कोई रिप्लाई नहीं आता है, ठीक है। तो आप मेरे ख्याल से स्टडी तो कर नहीं रहे हो, चलो फिर भी मैं तो करा देता हूँ, मेरा काम है, ठीक है। तो आज अपने पास एक रिएक्शन है, अपना एग्जाम्पल ले रहे हैं next, M N O two minus one aqueous, ठीक है, प्लस आई माइनस एक्वस, और इसका प्रोडक्ट है M N O two, sorry ये एम एन ओ फोर है बेटा, O two solid plus I two solid. ये आपके सामने एक रिएक्शन है। इस रिएक्शन को आपको हाफ रिएक्शन मेथड से आपको क्या करना है, इसको बैलेंस करना है, ठीक है। ऑक्सीडेशन सॉरी रिडक्शन रिएक्शन है ये। तो आपको बताया था कि भाई इन रिएक्शन को आपको जब बैलेंस करना हो इस मेथड से, तो फर्स्ट आप क्या करते हैं कि इसकी टू हाफ रिएक्शन करते हैं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन को आप क्या है कि इसको टू पार्ट्स में आप डिवाइड करेंगे। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन आप यहाँ पर करेंगे तो फर्स्टली पहले तो आप यहाँ पर इनका ऑक्सीडेशन नंबर यहीं लिख लें, ठीक है। तो मैग्नीज यहाँ पर क्या है, ऑक्सीडेशन नंबर इसका क्या रहेगा, देखो ऑक्सीजन की टू है तो फोर से फोर टू जा एट माइनस वन, तो यहाँ रहा हो गया सेवन। तो मैग्नीज का क्या आ गया प्लस सेवन, ऑक्सीजन का क्या है यहाँ पर माइनस टू, आयोडीन है इसकी क्या है माइनस वन, ठीक है। यहाँ पर मैग्नीज की बात करें तो यहाँ पर ये क्या है टू टू जा फोर, तो इसकी यहाँ पर प्लस फोर माइनस टू, और यहाँ पर आयोडीन की क्या है जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है यहाँ पर, ठीक है। तो अब आप इसको हाफ रिएक्शन यहाँ पर राइट करें तो first half, first half reaction क्या है यहाँ पर ऑक्सीडेशन रिएक्शन, Oxidation half reaction क्या है यहाँ पर, M N O four minus, और ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सॉरी ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन राइट कर रहे बेटा आप, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन में क्या है यहाँ पर आई माइनस वन और आई जीरो, ठीक है। फिर आपको reduction half, reduction half reaction क्या है, M N O four minus और एम एन ओ टू, ठीक है, ये आपकी रिएक्शन है। तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर इनका, इसका तो माइनस वन, यहाँ पर जीरो, इसका यहाँ पर प्लस सेवन और इसका यहाँ पर प्लस फोर है। तो अब आप यहाँ पर ये देखेंगे कि फर्स्टली आपको बताया था कि आपको क्या करने हैं, एटम बैलेंस करने हैं, ठीक है, कि हाफ रिएक्शन जो है इन दोनों में एटम्स आपको बैलेंस करने हैं। तो यहाँ पर ये आई टू है, देखो इसमें तो आप क्या है कि बैलेंस है, एम एन एम एन एक एक ही है, ठीक है, आपको इनके एटम्स आपको बैलेंस करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि आपको ओनली क्या करना पड़ेगा कि इस स्टेप में आपको एटम बैलेंस करेंगे, एटम बैलेंसिंग। तो यहाँ पर क्या है कि भाई ये रिएक्शन जो ऑक्सीडेशन रिएक्शन है इसमें एटम का डिफरेंस है, तो यहाँ पर ये माइनस वन और ये क्या है आई टू, तो यहाँ क्या लगाएँगे आप, टू लगाएँगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर बैलेंस हो गई। अब क्या है नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, to balance the oxygen atom in the reduction reaction, ठीक है। और इसमें एक रिएक्शन में, सॉरी बेटा मैंने एक बात और नहीं बोली, ये कौन सी है, बेसिक मीडियम में है, बेसिक मीडियम में रिएक्शन हो रही है, ठीक है ना। ये बात आपको जरूरी ध्यान रखनी होगी कि एसिडिक मीडियम है तो उसको बैलेंस करने के लिए आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर एच ओ एच आप लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो अब ये बैलेंस हो गया, तो अब यहाँ पर क्या करेंगे कि आपको to balance oxy, oxy, oxygen atom in the reduction half reaction, to balance the oxygen atom in the reduction half reaction, ठीक है। तो रिडक्शन हाफ रिएक्शन में आप करेंगे तो अब क्या है कि ऑक्सीजन को आप किससे बैलेंस करेंगे, वाटर मॉलिक्यूल से आप बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो वाटर मॉलिक्यूल से आप बैलेंस करेंगे तो रिएक्शन क्या हो जाएगी, M N O four minus two by adding H two O molecule, ठीक है। आपको नोट करा देता हूँ मैं ये भी, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप रिएक्शन कैसे बैलेंस करेंगे, M N O four minus, ठीक है, पहले तो आप अपनी रिएक्शन राइट कर लें, और एम एन ओ टू, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन यहाँ पर फोर है और यहाँ पर क्या है, टू है, तो इस साइड आपको यानी कि राइट साइड क्या करने पड़ेंगे, आपको टू वाटर मॉलिक्यूल आपको ऐड करने पड़ेंगे। अब क्या है कि यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल आपने ऐड किया है यहाँ पर, तो वाटर मॉलिक्यूल से क्या है कि अब इसमें हाइड्रोजन बैलेंस करेंगे, तो हाइड्रोजन बैलेंस करेंगे तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने आ गए, फोर हाइड्रोजन हो गए। तो इसको बैलेंस करने के लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर फोर एच प्लस आपको ऐड करने पड़ेंगे, ठीक है। एच प्लस आप यहाँ पर ऐड करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि मैग्नीज, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन सभी क्या हो गए यहाँ पर बैलेंस हो गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या है कि as the reaction take place in the basic solution, reaction क्या है, रिएक्शन इन बेसिक सॉल्यूशन, ठीक है, कि बेसिक सॉल्यूशन में रिएक्शन हो रही है, तो therefore four, four H plus ion we add our add four O H minus in the both side of the equation, ठीक है, कि एसिडिक मीडियम में है, सॉरी बेसिक मीडियम में है, तो आप क्या है कि बोथ साइड क्या करेंगे कि इसको बैलेंस करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर फोर ओ एच आयन यहाँ पर आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे बोथ साइड, ठीक है। तो बोथ साइड जब आप इसको ऐड करेंगे तो M N O four minus plus four H plus plus four O H minus M N O two plus two H two O और plus four O H minus, ठीक है। तो replacing the H plus and O H minus ion with water the resultant equation is, ठीक है। तो एच और ओ एच क्या है कि वाटर से आप इसको रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पर रिजल्टिंग आपको क्या मिलेगा कि अब इससे क्या फॉर्म हो जाएगा, यहाँ पर फोर ओ एच है और ये है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या हो जाएंगे, टू वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर आपको फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है।
Replacing the H plus and OH minus ion with water with water. Then resulting equation is MnO4 minus plus 2H2O और क्या हो जाएगा MnO4 sorry MnO2 plus 4OH minus. अब देखिए यहाँ पर आपको कि ये टू एच टू ओ कैसे आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर two H two O already है। अब यहाँ पर क्या है कि इस H plus और ओ एच माइनस से आपको क्या फॉर्म हो गया, यहाँ पर फोर वाटर मॉलिक्यूल आपको ऐड होंगे। तो फोर वाटर मॉलिक्यूल में से आप क्या है कि टू यहाँ पर है, तो इसको आप ये इधर आ रहे हैं फोर लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में क्या देखो लेफ्ट साइड में तो फोर वाटर मॉलिक्यूल हो गई, राइट साइड में क्या है टू वाटर मॉलिक्यूल है, तो आप इसको लेस कर देंगे इसमें से, ठीक है ना। तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास क्या बचेगा, four H two O molecule आपको लेफ्ट हो जाएगा, बैलेंस रहेगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन हो गई, ठीक है। <coughs> अब क्या करते हैं कि अब जो सेकंड हाफ रिएक्शन है, यानी कि जो ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, उस ऑक्सीडेशन रिएक्शन में क्या करते हैं कि आप आयन बैलेंस करते हैं। Ion balance in oxidation reaction, reduction reaction तो बैलेंस हो गई अब यहाँ पर। तो अब आयन बैलेंस करेंगे तो आपके पास रिएक्शन क्या है, ये टू आई माइनस और आई टू, ठीक है। अब आपको पता है ये माइनस वन है और ये किसमें आ रहा है, जीरो में आ रहा है, तो इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो यहाँ पर डिफरेंस किस कितने का आया, वन का। तो यहाँ पर क्या है कि भाई इसके कितने मॉलिक्यूल्स हैं यहाँ पर, इसके टू है, तो यहाँ पर आपको क्या करने होंगे, टू इलेक्ट्रॉन्स इसमें आयन बैलेंस के लिए ऐड करने होंगे, ठीक है। तो टू इलेक्ट्रॉन आप यहाँ पर ऐड करेंगे। तो अब क्या है कि आपको क्या करना है कि ये अब यहाँ पर आयन बैलेंस हो गए। अब आपको क्या करना है कि इक्वेशन ये और इक्वेशन ये, इन दोनों को आपको ऐड करके यहाँ पर क्या करना है, फाइनल रिएक्शन आपको लिखनी है, ठीक है। तो अब सॉरी अभी क्या है कि now the equalize the number of electron, we multiply the oxidation half reaction by three and the reaction half Half reduction half reaction by two, ठीक है। अब क्या करना है आपको कि वे आपको क्या करना है कि equalise the number of electrons, electrons को आपको इक्वलाइज करना है। तो इसको जो यानी कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन है उसको तो आपको क्या करना पड़ेगा थ्री से, और रिडक्शन रिएक्शन उसको आपको क्या है कि टू इलेक्ट्रॉन से आपको मल्टीप्लाई यहाँ पर करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या करना है इस रिएक्शन को तो थ्री से और इसको आप क्या करेंगे टू से आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो आप कंप्लीट रिएक्शन को आप टू से और थ्री से मल्टीप्लाई करके आप इसको ऐड करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि <clears throat> इस रिएक्शन को आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा two M N O four minus, ठीक है, प्लस टू टू जा four, four H two O, two M N O two plus eight O H minus, ठीक है। इसको आप करेंगे तो ये क्या हो जाएगी टू थ्री जा सिक्स, सिक्स आई माइनस, और ये क्या हो जाएगी three I two plus six electrons. ये मल्टीप्लाई से आफ्टर मल्टीप्लाई आपका ये रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, add two half reaction to obtain the net reaction. अब आप क्या करेंगे इन दोनों रिएक्शन को आप ऐड करेंगे तो आपको क्या आ जाएगी नेट रिएक्शन, आपको इक्वेशन यहाँ पर फॉर्म होगी। तो अब आप इसको ऐड कर दें, ठीक है। तो आपको बताया था कि भाई अगर डिफरेंट क्रॉसिंग में है तो आप उसको क्रॉस कर देना, वरना आप यूँ का यूँ इसको ऐड करके लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर कैसे लिखेंगे, two M N O four minus plus six I minus plus four H two O, ठीक है। अब अपन राइट साइड की रिएक्शन आप यहाँ पर राइट करेंगे, two M N O two plus three I two plus eight O H minus plus six electrons. ये आपकी क्या हो गई यहाँ पर नेट रिएक्शन यहाँ पर राइट हो गई है, ठीक है। सॉरी, इसमें आपको सिक्स इलेक्ट्रॉन भी ऐड करने बेटा, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। तो अब क्या है कि सिक्स इलेक्ट्रॉन से ये सिक्स इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे, कैंसिल हो जाएँगे, ठीक है। तो अब आपके पास ये रिएक्शन क्या हो गई, नेट रिएक्शन हो गई। अब आप इसमें लास्ट फाइनल जो स्टेप होता है उसमें क्या है कि आप टोटल जो आयंस हैं उनको आप कैलकुलेट करेंगे। देखिए यहाँ पर कि एम एन जो है यहाँ पर किस स्टेट में है, प्लस सिक्स स्टेट में है, सेवन में, किसमें है, प्लस सेवन में है। तो अब यहाँ पर आप पहले पॉजिटिव चार्ज आप कैलकुलेट करेंगे तो सेवन टू जा फोर्टीन क्या हो जाएँगे, देखो प्लस के फोर्टीन यहाँ से, और एच क्या है, हाइड्रोजन का प्लस वन है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने टोटल एट, तो प्लस एट, ठीक है। अब आप माइनस कैलकुलेट कीजिए, तो माइनस कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर ऑक्सीजन का क्या है, टू है, एट, ठीक है, तो एट माइनस का एट यहाँ पर, और इससे क्या आ जाएगा सिक्स, और यहाँ पर एट, ठीक है। देखो कैसे आया यहाँ पर ये माइनस माइनस की वैल्यू, देखो यहाँ पर चार और चार आठ, यानी कि फोर फोर एट यहाँ पर ऑक्सीजन है, पर ऑक्सीजन से टू माइनस टू होते हैं, तो ये ऑक्सीजन के ये और ये, तो ये हो गए माइनस सिक्सटीन, और आयोडीन पर माइनस वन है, तो ये क्या हो गया यहाँ पर सिक्सटीन और सिक्स क्या हो गए ट्वेंटी टू, ठीक है, और ये भी क्या हो गए ट्वेंटी टू, ठीक है। इसी तरह से आप इधर कैलकुलेट करके देखें तो यहाँ पर एम एन किस ऑक्सीडेशन स्टेट में है, किसमें है ये प्लस फोर में, किसमें है <laughs> प्लस फोर, तो फोर फोर एट, यहाँ पर टू से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का एट, फिर पॉजिटिव चार्ज किस पर है, इस पर क्या है जीरो है, ठीक है, यहाँ पर ये नेगेटिव है ही। तो अब आप यहाँ पर अब यहाँ पर ऑक्सीजन किस स्टेट में है, ऑक्सीजन को आप कैलकुलेट करेंगे तो ऑक्सीजन किस स्टेट में यहाँ पर माइनस वन इस पर चार्ज है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका कि फोर सॉरी प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर इसका एट ये हो जाएँगे। अब ऑक्सीजन का आप देखिए टू है तो फोर, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे <clears throat> कि देखिए ऑक्सीजन यहाँ पर फोर है तो फोर टू जा एट, यानी कि माइनस के एट तो हो गए यहाँ पर ऑक्सीजन से इससे, और यहाँ पर हाइड्रोजन कितने एट है और इस पर क्या है माइनस वन ऑक्सीडेशन है तो माइनस एट ही हो गए, तो क्या हो गया यहाँ पर माइनस सिक्सटीन और प्लस सिक्सटीन, तो यहाँ पर भी ये क्या है इक्वल है, तो ये क्या हो जाएगी अपनी कंप्लीट आयनिक इक्वेशन क्या है बैलेंस आयनिक इक्वेशन हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से आप बेसिक मीडियम में आप रिएक्शन को क्या करेंगे बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो अब इस चैप्टर में जो नेक्स्ट पार्ट आता है redox reaction as the basic for titration, ठीक है, तो ये पार्ट अपने सिलेबस से अब रिमूव हो गया है सिलेबस शॉर्ट की वजह से। तो अब नेक्स्ट वीडियो में अपने नेक्स्ट चैप्टर आपको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Thank you.